Hello beautiful people, मैं हूं Pratee और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, एक बार आज हम फिर से देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि THIRDPARTY और आपके पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है। ओके, क्या कर रहे हैं, क्या सिचुएशन है। गाइज माफ़ी चाहती हूँ, दो दिन से हम रीडिंग पोस्ट नहीं कर पाए। आ, थोड़ा एक्सेसिव प्रेशर था गाइज, पर्सनल रीडिंग्स का बहुत प्रेशर होता है, उसके कारण टाइम मैनेज नहीं हो पाता है। बट I make sure कि हम आ, बहुत जल्दी जो है रेगुलर बेसिस पर दो रीडिंग्स ज़रूर डालेंगे। Okay, alright, सो गाइज हमेशा की तरह एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, सारे साइंस और सारे एलिमेंट्स के लिए होने वाली है। ओके जी, सो जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट करते हैं बस आपने उतने ही लेने हैं। जो मैसेजेस आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं वो मैसेजेस किसी और के लिए हैं। ओके, रीडिंग में चाहे जो भी निकल कर आए, ट्रांस फैमिली में कोई भी दुखी नहीं होते हैं। ट्रांस फैमिली में हम सब खुश होते हैं और खुश ही रहते हैं। ओके जी, और हम इसलिए खुश रहते हैं ताकि हमारे जितने अफर्मेशंस या जितने मैनिफेस्टेशंस हम कर रहे हैं वो सारे हमारे अच्छे से वर्क करें। ओके, जो भी मेरे नए व्यूअर्स हैं और जो भी विजिटर्स हैं, अगर आप मेरे आ, वीडियो को विज़िट कर रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, ज़िंदगी में कुछ भी प्रॉब्लम हो just behave like a fighter और दुखी नहीं रहना है, हमेशा मुस्कुराना है, अच्छे से रहना है। हम खुश रहते हैं तो हम खुशी को अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट करते हैं। All right, so Mother Earth, Sky Father, Angels, Ancestors, all my spirit guides, please divinely guide करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और THIRDPARTY के बीच में क्या चल रहा है। Okay, all right, universe please divinely guide करें और बताएं कि जो THIRDPARTY है वो मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के बारे में क्या सोच रही है, क्या उनके विचार हैं, क्या चाहती हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के बारे में THIRDPARTY क्या सोच रही है। हमारे पास फर्स्ट कार्ड निकल कर आ गया है guys, death. Okay, right, oh God, we have second card is five of wands, Aries, Leo, Sag. Okay, Two of Cups in reverse, Cancer, Pisces, Scorpio. Okay, we have two cards. Four of Wands upright, and we have Ten of Pentacles upright. Okay, so यहाँ पर गाइज THIRDPARTY आपके पार्टनर के बारे में क्या सोच रही है ये देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। And bottom of the deck we have is the tower. Okay, so guys देखिए यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sag, Cancer, Pisces, Scorpio, irrespective of guys यहाँ पर um, uh, क्या ज़ोडिएक निकल कर आए हैं, ये रीडिंग uh, अगर आपसे मैच करती है तो रीडिंग आपके लिए है। Okay, alright, so THIRDPARTY जो है आपके पार्टनर के बारे में क्या सोच रही है गाइज, यहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं आप में से THIRDPARTY से आपके जो पार्टनर हैं वो ऑलरेडी मैरिड हैं, इस तरह का यहाँ पर फील मिलता है। Okay, so before we go with the reading, यहाँ पर हमेशा हम uh, हमेशा की तरह रीडिंग शुरू करें उसके पहले थोड़ा हेल्थ के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि हेल्थ के पर्सपेक्टिव में आ, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है और क्या हमको यहाँ से guidance मिलती है। ओके, ऑलराइट, सो ओके, यहाँ पर गाइज कई लोगों के लिए आ, जो मुझे हेल्थ का यहाँ पर guidance मिल रहा है वो आ, कुछ जेनेटिक यहाँ पर प्रॉब्लम्स होते हुए दिखाई देती हैं गाइस, जो हेरिडिटी से प्रॉब्लम्स होती हैं, जेनेटिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, वो यहाँ पर मुझे होते हुए आ, दिखाई देती हैं। ऑलराइट, यहाँ पर बहुत आ, कुछ लोगों के लिए ऐसे भी सिम्टम्स मुझे मिलते हैं कि गाइस यहाँ पर जो है आ, कुछ सेट ऑफ पीपल को, ये THIRDPARTY भी हो सकते हैं, आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। यहाँ पर कुछ मुझे गाइस पेट में इन्फेक्शन होते हुए दिखाई देता है, ऐसा लगता है कि स्टमक में इन्फेक्शन हुआ है या हो सकता है, तो थोड़ा यहाँ पर कॉशियस रहने की ज़रूरत है। यहाँ पर किसी किसी के लिए कोलेस्ट्रॉल बढ़ना एक प्रॉब्लम है और यहाँ पे किसी के लिए ब्लड प्रेशर अचानक अप हो जाएगा, अचानक से ज़्यादा हो जाना या कम हो जाना, इस तरह के प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो सकते हैं, ऐसा यहाँ पर फील मिलता है। ओके, सो गाइज अगर इसमें से कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो प्लीज़ थोड़ा अपना ख्याल रखिए, अपनी सेहत का ख्याल रखिए और डॉक्टर को ज़रूर दिखा लें। अगर आप अपने पार्टनर से टच में हैं, टच में नहीं हैं, या कहीं से अगर आपको उनके बारे में या THIRDPARTY के बारे में किसी के बारे में कुछ पता चलता है तो प्लीज़ थोड़ा देखिए कि वो डॉक्टर को विज़िट करें, क्योंकि भले THIRDPARTY से आपका कुछ भी हो लेकिन इंसानियत तो अपनी जगह होती है गाइज़, और किसी के लिए हमको बुरा नहीं सोचना है। गॉड इज़ ग्रेट, भगवान जो है वो सब अच्छा करते हैं। अगर आप किसी के लिए बुरा नहीं सोचते हैं तो आपके लिए कभी भी बुरा नहीं होगा आपके साथ। ओके, ऑल राइट, तो चलिए गाइज रीडिंग में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए गाइज एक क्लियर कट जो फीलिंग है वो आ, मिल रहा है। जो THIRDPARTY है यहाँ पर बिल्कुल भी आपके पार्टनर के बारे में ये अच्छा फील नहीं कर पा, कर पा रहे हैं। और आप में से बहुत सारे जो लोग हैं यहाँ पर THIRDPARTY, पार्टी जो है आपके पार्टनर से ऑलरेडी मैरिड हैं, ऐसा फील यहाँ पर मिलता है। आप में से कई लोगों के लिए ये भी यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि जो THIRDPARTY है वो आ, ये ऑलरेडी किसी से मैरिड हैं और आप भी मैरिड हैं। ये भी यहाँ पर एक सिनेरियो मुझे मिलता है कि आप भी मैरिड हैं, ये भी मैरिड हैं एंड स्टिल ये आपके पार्टनर को जो है पसंद करते हैं और आपके पार्टनर भी इनको पसंद करते हैं। लेकिन यहाँ पर THIRDPARTY जो है वो ये सोच रहे हैं अभी आपके पार्टनर के बारे में इनकी फील क्या है, आपके पार्टनर और इनके बीच में बहुत कुछ कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं। ये जो है आपके पार्टनर के बारे में ये सोच रहे हैं कि इक्वल गिव एंड टेक इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर से इनको नहीं मिल पा रहा है। आपके पार्टनर छोटी-छोटी बातों में इनसे आर्ग्यूमेंट्स कर रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ने इनको डिसेप्शन दिया है, इनको धोखा दिया है, इन्होंने इनको ऐसा महसूस करवाया कि ये इनको प्यार करते हैं, इनके साथ में ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन एंड मोमेंट पर आकर आपके पार्टनर ने जो है इनका साथ छोड़ दिया, इनको ऐसा फील मिल रहा है। ये reading guys majority of people के लिए वही है जहाँ पर आप दोनों भी मैरिड हैं और आपके जो THIRDPARTY है वो भी किसी के साथ में मैरिड है, लेकिन ये आपके पार्टनर को छोड़ना नहीं चाहते हैं। आपके पार्टनर चाहे इनसे कितनी भी बेरुखी दिखा रहे हों, लेकिन आपके पार्टनर के दिल में कहीं ना कहीं इनके लिए थोड़े बहुत फीलिंग्स अभी बाकी हैं, इस तरह का फील यहाँ पर इस रीडिंग में मिलता है। हालाँकि हमने ये जो रीडिंग है THIRDPARTY की एनर्जीज निकाली हैं कि वो आपके पार्टनर के बारे में क्या सोच रहे हैं। इनको यहाँ पर क्लियर कट एक फील मिलता है कि ये जो आपके पार्टनर हैं इन्होंने आपके THIRDPARTY को, मतलब इनके जो THIRDPARTY हैं इनका साथ नहीं दिया, इनका साथ छोड़ दिया, इनके साथ आगे जाने का जो इन्होंने इनको कभी कमिटमेंट दिया होगा, प्लानिंग किया होगा दोनों ने, तो आपके पार्टनर थोड़ा सा स्टेप बैक कर रहे हैं, इस तरह का इनको फीलिंग आ रहा है। इन दोनों के बीच में ना सिर्फ आपस में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, बल्कि बाहरी इन्फ्लुएंस से भी यहाँ पर ये दोनों जो हैं खुश नहीं हैं और बाहरी लोगों का भी यहाँ पर जो थोड़ा इन्फ्लुएंस मुझे होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसके कारण यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हो रहा है। THIRDPARTY को यहाँ पर ये क्लियरली लग रहा है कि जो आपके पार्टनर हैं अब वो उनके साथ में आगे नहीं जाएँगे और इस रिलेशनशिप में यहाँ पर एक, एक ठहराव की इनको फीलिंग आ रही है। ऐसा लग रहा है इनको कि अब जो ये यहाँ पर रुक गया है, थम गया है ये रिलेशनशिप, ये आगे नहीं जाएगा, इस तरह का इनको यहाँ पर फील आ रहा है। प्लस यहाँ पर इनको ऐसा भी महसूस हो रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं ये जानबूझकर जो है इनके साथ में इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं और इन्होंने बहुत सोच समझकर स्ट्रेटेजिकली इनके साथ में इस तरह का व्यवहार किया है।
आप में से कई लोगों के केस में यहाँ पर ये जो THIRDPARTY है ये आपके पार्टनर के बारे में ऐसा भी सोच रही हैं कि शायद आपके पार्टनर की ये टेंडेंसी है कि ये कुछ समय के लिए लोगों से मिलते हैं और फिर ये इनको छोड़ देते हैं, ये इनसे प्रॉमिसेस करते हैं और फिर वो प्रॉमिसेस तोड़ देते हैं। यहाँ पर इनको आ, ऐसा लगता है कि आपके जो पार्टनर हैं वो थोड़े इनडिसिसिव हैं, वो डिसाइड नहीं कर पाते हैं अपनी ज़िंदगी में कि इनको क्या करना है क्या नहीं करना है। इनको लोगों की फीलिंग्स से, इमोशंस से खेलने में शायद मज़ा आता है। इस तरह की सोच THIRDPARTY के दिल में आपके पार्टनर के लिए आ रही है। प्लस ये जो THIRDPARTY है वो ये भी सोच रहे हैं कि इस रिलेशनशिप में इन्होंने काफ़ी कुछ दिया है और आपके पार्टनर ने इनिशियली इनको बहुत अच्छा फील कराया, शुरुआत में इन्होंने बहुत अच्छा फील किया आपके पार्टनर के साथ, लेकिन बाद में एक बहुत ही ट्रॉमा वाली फीलिंग आपके पार्टनर ने इनको दी, इनको बहुत मेंटल स्ट्रेस फील करवाया। आ, कई बार इनसे बातें नहीं की, जब इनको आपके पार्टनर की ज़रूरत थी तब आ, आपके पार्टनर जो हैं इनके साथ अवेलेबल नहीं थे। इनको ऐसा लगता है कि जब भी मुझे ज़रूरत होती है तो ये मेरे साथ में नहीं होते हैं और जब इनको ज़रूरत होती है तो मैं हमेशा इनके लिए अवेलेबल हूँ। इस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर इनको आ रही है। इनको ऐसा लग रहा है कि ये प्यार को महसूस कर रहे हैं लेकिन खुद में ही महसूस कर रहे हैं। इनको आपके पार्टनर से वो जो फीलिंग होती है एक प्यार की, वो फीलिंग्स इनको नहीं मिल पा रही। इनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर है वो स्टेप बैक कर रहे हैं, इस रिलेशनशिप से विड्रॉ कर रहे हैं, एक डिटैचमेंट की फीलिंग में जा रहे हैं। ये कितना भी ट्राई करें पर फिर भी ये यहाँ पर एक कंटेंटमेंट इनको जो है वो मिल नहीं पा रहा है। एक कमिटमेंट जो है सोच रहे थे इस रिलेशनशिप में वो इनको मिल नहीं पा रहा है। ऐसी इनको यहाँ पर फीलिंग आ रही है। आप में से कुछ सेट ऑफ पीपल के लिए गाइज, अगर आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड हैं किसी और से, तो या फिर ये आपको छोड़कर चले गए हैं किसी और के लिए, तो ये जहाँ पर भी हैं, जिस भी सिचुएशन में हैं, वहाँ पर ये, ये जो भी इनकी THIRDPARTY हैं ये बहुत कुछ अच्छी फीलिंग्स रखते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई नहीं देती हैं गाइज। ये लोगों को दिखाने के लिए भले इनका रिश्ता बहुत अच्छा होगा, पर अंदर ही अंदर जो है इनका रिलेशनशिप जो है ये मुझे कुछ खास अच्छे बॉन्डिंग में दिखाई नहीं देता है। THIRDPARTY की जो सोच है इनके लिए वो कुछ और ही नज़ारा यहाँ पर बता रही है कि आपके पार्टनर से इनको इतना कुछ प्यार यहाँ पर मिल नहीं रहा है। इनको ऐसा लगता है कि इन्होंने जितना प्यार, जितनी काइंडनेस, जितनी ऑनेस्टी, जितना फेथफुल बिहेवियर यहाँ पर किया है, उस सब के बदले में आपके पार्टनर से इनको यहाँ पर ज़ीरो मिला है। इस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर हैं। तो चलिए गाइज एक बार देख लेते हैं कि THIRDPARTY आपके पार्टनर के लिए ऐसा फील करी है तो आपके पार्टनर क्या फील करें हैं THIRDPARTY के लिए। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं THIRDPARTY उनके लिए ऐसा महसूस कर रही है, इतना कुछ सोच रही है कि उन्होंने THIRDPARTY के साथ कुछ ठीक नहीं व्यवहार किया है। तो मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या सोच रहे हैं THIRDPARTY के बारे में, उनकी क्या फीलिंग्स हैं THIRDPARTY को लेकर, क्या वो खुश हैं THIRDPARTY के साथ या फिर क्या सीन है? यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं। थोड़ा इंटेंस रीडिंग करने की कोशिश करेंगे गाइस, ताकि हमें यहाँ पर थोड़ी ठीक से क्लैरिटी मिल सके। टू डेज़ के बाद हम यहाँ पर आज रीडिंग को अपलोड कर रहे हैं। So universe please divinely guide करें और बताएं मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं वो THIRDPARTY के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या फीलिंग्स हैं, क्या इंटेंशंस हैं एंड मोस्ट ऑफ इट क्या इमोशंस हैं इनके THIRDPARTY के लिए। थोड़ा देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। क्या बात है यूनिवर्स, इनके जो पार्टनर हैं वो तो मुझे थोड़े रिजर्व लग रहे हैं, थोड़ा चुप चुप हैं, कार्ड्स हमारे पास निकल कर नहीं आ रहे हैं। ओके यूनिवर्स प्लीज़ कुछ कार्ड्स दे दीजिए। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर जो हैं वो THIRDPARTY के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या इमोशंस हैं, क्या इंटेंशंस हैं। बहुत सारे कार्ड्स हैं गाइस, ये हम नहीं लेंगे। Sun in reverse, two of wands in reverse, okay universe, बहुत सारे कार्ड्स हैं गाइस, नहीं लेंगे। प्लीज़ कुछ कार्ड्स और दे दीजिए universe, give me few more cards. Alright, queen of wands, बहुत ही चतुर और चालाक समझ रहे हैं ये, इनको पता है। Okay universe please give me two more cards. Alright, and here we go, we have received two cards. Okay, so ये THIRDPARTY के बारे में क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर? फ्यूचर तो ज़ीरो सोच रहे हैं THIRDPARTY के साथ, ये देखिए। और सन का कार्ड भी हमारे पास यहाँ पर रिवर्स में है। All right, so guys, Aries Leo Sag यहाँ पर किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, किसी के लिए यहाँ पर टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी, uh, जो है, स्ट्रॉन्ग uh, हो सकता है। ओके ऑलराइट, सो चलिए गाइज, uh, इसके पहले कि हम रीडिंग को स्टार्ट करें, थोड़ा सा हम यहाँ पर एक, uh, सेहत के बारे में देख लेते हैं कि सेहत यहाँ पर क्या कहना चाहती है। आ, आपके पार्टनर या THIRDPARTY में से, या आप यहाँ पर गाइज किसी किसी को मुझे आई साइट का प्रॉब्लम होते हुए दिखता है और किसी किसी को यहाँ पर सनबर्न या फिर सन स्ट्रोक का भी प्रॉब्लम हो सकता है।
स्किन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं गाइस। यहाँ पर बहुत एक्सट्रीम स्ट्रॉन्ग मैसेज किसी के लिए ये है हेल्थ पर्सपेक्टिव में कि गाइस यहाँ पर किसी को स्किन कैंसर के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो अगर स्किन बर्न होती है, स्किन में रैशेज़ आ जाते हैं, स्किन में अगर रेड कलर के पैचेस आ जाते हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा देखिए, ध्यान रखिए और डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करिए। ओके, अगर इस तरह के कोई भी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको हो रहे हैं या आपके पार्टनर को हो रहे हैं तो प्लीज़ गाइज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, थोड़ा यहाँ पर ध्यान से रहने की ज़रूरत है और एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करिए। ओके गाइज़, यहाँ पर क्योंकि स्किन से रिलेटेड है और यहाँ पर हमारे पास सन रिवर्स में है, मुझे यहाँ पर क्लियर फील मिलता है कि किसी को यहाँ पर विटामिन डी की डेफिशिएंसी है। So guys please go and check with the doctor. Okay, doctor को ज़रूर एक बार कंसल्ट करिए अगर स्किन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है गाइज। ये बहुत सीरियस मैसेज यहाँ पर निकल कर आया है एंड uh, बहुत स्ट्रांगली निकल कर आया है, इसीलिए मैं इतना ज़ोर लगाकर आपको कह रही हूँ कि प्लीज़ एक बार अगर स्किन का कोई भी प्रॉब्लम है स्किन से रिलेटेड तो प्लीज़ एक बार डॉक्टर को बिल्कुल ज़रूर दिखाइए। ओके, ऑलराइट, सो गाइस चलिए यहाँ पर अब हम रीडिंग को करते हैं स्टार्ट। आपके जो पार्टनर है वो क्या सोच रहे हैं THIRDPARTY के बारे में, क्या करना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप को कैसे आगे ले जाना चाहते हैं, क्या कुछ सोच रहे हैं, चलिए रीडिंग में आगे बढ़ते हैं। ओके, ऑलराइट, ओके, सो देखिए गाइज यहाँ पर ऐसा फील मिलता है कि आपके जो पार्टनर हैं कई हद तक कुछ इनडिसिसिव हो रहे थे। हमारे पास ये जो दो कार्ड निकल कर आए हैं, टू नंबर यहाँ पर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज। सो देखिए यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स भी रिवर्स में है, टू ऑफ वॉन्ड्स भी यहाँ पर हमारे पास रिवर्स में है। सो अब तक आपके पार्टनर जो टू सेट ऑफ माइंड्स में थे, सोच रहे थे, कोई दो ऑप्शंस रखे हुए थे अपने दिल और दिमाग में, तो अब जो ये है यहाँ पर बहुत ही क्लियर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि इन्होंने शायद कुछ सोच लिया है अपने दिल में और कुछ यहाँ पर जो है इन्होंने डिसाइड कर लिया है, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिल रहे हैं। ऐसा लगता है कि ये बहुत ही कंफ्यूजन में थे अब तक और जो भी इनके दिल में कंफ्यूजन था वो कंफ्यूजन बहुत कुछ हद तक दूर होता हुआ यहाँ पर लग रहा है। ओके, um, और ये कंफ्यूजन इसलिए भी दूर होते हुए मुझे लग रहा है क्योंकि आपके पार्टनर बहुत सारी चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हैं और इस ऑब्जर्वेशन के दौरान ये कुछ चीज़ें महसूस कर रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि इनका जो करंट पार्टनर है उसने इनको जो है बहुत एक, एक कॉर्नर वाली फीलिंग इनको आ रही है। इनको ऐसा लग रहा है कि Left out in the cold वाली फीलिंग यहाँ पर जो है आपके पार्टनर को मिल रही है। इनको ऐसा लगता है कि ये अभी करंटली जिस भी रिलेशनशिप में है, चाहे वो इनके स्पाउस हैं, इनके फियांसे हैं या कोई ऐसा पर्सन है जिसके साथ ये बहुत जिंगल मिंगल हो रहे हैं, तो इनको ऐसा फील हो रहा है कि उस रिलेशनशिप में इनको बहुत कॉर्नर कर दिया गया है, बहुत अकेलेपन की इनको फीलिंग आती है। इनको ऐसा लगता है कि ये टूट गए हैं अंदर से, इस तरह की फीलिंग्स इनको आ रही हैं। इनको ऐसा लगता है कि बहुत ही डिफ़िकल्ट है अब इस रिलेशनशिप में आगे कुछ देख पाना, आगे मूव ऑन करना, इस रिलेशनशिप में इनको बहुत ही डिफ़िकल्ट लग रहा है। यहाँ पर पर इनको एक फीलिंग ये भी इनको मिल रहा है कि इनके जो भी करंट इनके पार्टनर हैं या इनके स्पाउस हैं या जो भी हैं इनके ज़िंदगी में, वो ये अगर किसी से भी बात करें या किसी के साथ में थोड़ा सा अगर ये खुल के अपनी बातों को करते हैं या किसी से मिलते हैं, नॉर्मल कॉन्वर्जेशन भी करते हैं, तो इनके जो करंट पार्टनर हैं, चाहे वो इनके स्पाउस हों या इनके फ्रेंड हों या फिर इनकी इनकी इंगेजमेंट हो, इनके फियांसे हो, कोई भी हो इनकी लाइफ में जो THIRDPARTY हैं, उनको बहुत जेलसी फील होती है। वो थोड़ा इनको कंट्रोल करके रखना चाहते हैं, उन वो थोड़ा सा इन पे सर्वेलेंस करते हैं और जब वो इनसे सवाल जवाब करते हैं कि फ़लाने से बात क्यों किया, ऐसा क्यों किया, तो ये चीज़ें इनको बहुत बुरी लगती हैं। इनको ऐसा लगता है कि there has to be some freedom in you know someone's life. इनको ऐसा लगता है कि इंसान की खुद की ज़िंदगी में उनके खुद की भी कोई जगह होनी चाहिए जहाँ पर वो उनकी मर्ज़ी से किसी से बात कर सके, खुलकर किसी के साथ हंस सके, किसी के साथ बाहर जा सके। लेकिन इनकी ज़िंदगी में कोई इनको कंट्रोल करे तो ये चीज़ें इनको बिल्कुल भी आ, पसंद नहीं है। इस तरह का यहाँ पर कंप्लीट फीलिंग मिलता है। यहाँ पर इनको ऐसा भी लगता है कि आ, बहुत ईगोइस्टिक हैं इनके जो पार्टनर हैं। ये THIRDPARTY के बारे में सोचते हैं कि THIRDPARTY जो है बहुत ईगोइस्टिक हैं और उन्होंने कभी भी अपने पार्टनर के रूप में किसी ऐसे इंसान की कल्पना नहीं की जो कि बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हो। इनको यहाँ पर ऐसा भी फील मिलता है कि इनिशियली जब ये THIRDPARTY को मिले तो THIRDPARTY ने अपना कुछ और ही रूप इनको दिखाया और बाद में उनका जो एक्चुअल चेहरा है वो धीरे-धीरे सामने आ गया, क्योंकि बहुत दिनों तक वो शायद एक्टिंग नहीं कर पाई इनको इम्प्रेस करने के लिए, अच्छे बने रहने की, तो उनका जो ट्रू कलर्स हैं वो उनके सामने आ गए। वो जैसे हैं एक्चुअल में, जिस तरह का उनका स्वभाव है कंट्रोल करने का, छोटी-छोटी बातों में आर्ग्यूमेंट्स कर लेने का, बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने का, तो ये सारे जो इनके ट्रेट्स हैं बिहेवियर के, ये आपके पार्टनर को बिल्कुल भी यहाँ पर पसंद नहीं आ रहे हैं। प्लस यहाँ पर ये भी आ, मुझे स्ट्रांगली एक मैसेज निकल कर आ रहा है, ये बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए हो सकता है गाइस, कि जो THIRDPARTY है ये आपके पार्टनर के फ्रेंड्स और इनके फैमिली के साथ में भी थोड़े से रूड और हार्श होकर बात करते हैं या उनके साथ थोड़े रूड हार्श हो जाते हैं, टू जैसे बोलते हैं ना, दो मतलब वाली बातों में उनके साथ थोड़े सरकास्टिक होकर इनके फ्रेंड्स और फैमिली में बात करते हैं, तो इस तरह का बिहेवियर जो है आपके पार्टनर ले नहीं पा रहे हैं और इसलिए इनको यहाँ पर बहुत प्रॉब्लम होते हैं मुझे दिखाई दे रही है। प्लस ये यहाँ पर बहुत कुछ अच्छा जो है आपके पार्टनर जो है ये THIRDPARTY के बारे में सोचते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दे पा रहे हैं। ओके, प्लस यहाँ पर देखिए गाइज, इनको ऐसा लगता है कि ये रिलेशनशिप बहुत ही एक मुंडेन सी स्टेज पर आ गया है, बहुत ज़्यादा एक बोरिंग सी स्टेज में आ गया है। यहाँ पर इन दोनों के बीच में कोई स्पार्क नहीं है, इररिस्पेक्टिव ऑफ ये यहाँ पर इनकी शादी हुई है या नहीं हुई है, या ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हैं या फिर इनके एंगेजमेंट हुई है। इनको ऐसा लगता है कि ये सिर्फ होल्ड किया हुआ एक रिलेशनशिप है जिसको कि हम खोने के डर से बस उस रिलेशनशिप में ठहरे हुए हैं। इस तरह की इनको यहाँ पर फीलिंग्स आ रही है। आप इसे गाइस कुछ लोगों के पार्टनर यहाँ पर मुझे बाहर ट्रैवल करते हुए भी दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है कि ये थोड़ा कहीं स्विच करने के बारे में सोच रहे हैं, कहीं इमिग्रेशन के बारे में सोच रहे हैं। इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर मिलते हैं। अपेरेंटली यहाँ पर मुझे एक क्लियर कट फीलिंग ये भी मिलता है कि आपके जो पार्टनर हैं ये THIRDPARTY के साथ में ब्रेकअप के बारे में सोच रहे हैं और किसी एक डायरेक्शन को चूज़ करना चाहते हैं विद दीज टू कार्ड्स। यहाँ पर एक क्लियर कट फीलिंग मुझे मिलता है। ओके, ऑलराइट, यहाँ पर गाइस देखिए आपके जो पार्टनर हैं इनकी ज़िंदगी में एक से ज़्यादा चॉइसेस हैं। यहाँ पर क्लियर कट फीलिंग मिलता है और ऐसा लगता है कि ये जो है अभी सोच रहे हैं और बहुत ज़्यादा कंपेयर भी कर रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि आ, अगर इनके पास दो चॉइसेस हैं तो दोनों में से बेहतर कौन सी चॉइस है, इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर मिल रहे हैं। ये दोनों को कंपेयर करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं कि किस इंसान में इनको क्या ज़्यादा मिल रहा है, किस इंसान में इनको क्या कमी लग रही है। इस तरह के कंपैरिजन ये मुझे ना सिर्फ व्यवहार में बल्कि इमोशनल भी इनको किस इंसान से कितना मिल रहा है, काइंडनेस, लव, ये सारी चीज़ें ये मुझे यहाँ पर कंपेयर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओके सो गाइस यहाँ पर देखिए अगर मैं यहाँ पर ये लास्ट कार्ड की बात करती हूँ तो ये मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक सेटबैक्स की फीलिंग में दिख रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कि मैंने आपको अभी कहा कि यहाँ पर इनको ये जो THIRDPARTY है इनके लिए काफ़ी कुछ ऐसे फीलिंग्स मिल रहे हैं कि इन्होंने इनिशियली तो बहुत स्मार्ट प्ले किया, इनको इम्प्रेस करने के लिए बहुत कुछ किया और बाद में इनके ट्रू कलर्स इनके सामने आ गए, इस तरह की फीलिंग्स हैं। तो यहाँ पर इनको ऐसा कंप्लीट फील आ रहा है with this page of wands that initially जो इनके बीच में रोमांस की फीलिंग थी that feeling has worn off. यहाँ पर ऐसा कंप्लीट फील मिलता है। वो जो पैशन था इन दोनों के बीच में, एक जो स्पार्क था रिलेशनशिप में, वो यहाँ पर मिसिंग होता इनको दिखता है। इनको ऐसे लगता है कि सब कुछ एक ड्रीम की तरह था जो ख़त्म हो गया है और अब ये टाइम है कि इनको इस ड्रीम से बाहर आ जाना चाहिए। इस जो जो सच्चाई है उसको एक्सेप्ट करते हुए आपके जो पार्टनर हैं मुझे दिखाई देते हैं। इनको ऐसा लगता है कि जो भी सपने इनको दिखाए गए थे वो सारे सपने ही थे और वो सब झूठ था। आ, सच्चाई जो है वो कुछ और है, क्योंकि आ, इनको ऐसा लगता है कि THIRDPARTY का जो अटेंशन है वो इनकी तरफ नहीं है। THIRDPARTY अपने आप में ही वो मगन है, उनको इनसे कोई ख़ास लेना देना नहीं है। इनको ऐसा भी लगता है कि आ, यहाँ पर इस रिलेशनशिप में ये जो है इन THIRDPARTY के साथ में बहुत लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं देखते हैं। देखिए, जब मैं यहाँ पर कहती हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट तो मैं यहाँ पर पैसों रुपयों की बात नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पर भावनाओं की बात कर रही हूँ, जज्बातों की बात कर रही हूँ, प्यार और इमोशंस की बात कर रही हूँ। तो इनको ऐसा लग रहा है कि इस रिलेशनशिप में आगे नहीं जाना है क्योंकि यहाँ पर कोई मोल इनको दिखाई नहीं देता है भावनाओं का। इस रिश्ते में इनको ऐसा लगता है कि ज़्यादा इन्वेस्ट करना नहीं है, अपने रिलेशनशिप को आगे नहीं ले जा सकते हैं ये, जहाँ पर कि इनको भावनाओं की कमी लगती है, एक बॉन्ड की कमी लगती है। इनको ऐसा लगता है कि इस रिलेशनशिप में जितना भी कुछ देंगे लेकिन इनको यहाँ से डिसअपॉइंटमेंट मिलेगा। इनको यहाँ पर एक क्लियर कट ये भी फीलिंग आती है कि जो THIRDPARTY हैं ये इनके बारे में इनके फ्रेंड्स फैमिली में काफ़ी कुछ रूमर्स फैलाती हैं और काफ़ी कुछ फैलाती हैं या फैलाते हैं। Take it how it resonates guys, irrespective of energies. मैं यहाँ सॉरी जेंडर्स में यहाँ पर सिर्फ एनर्जीज़ की बात कर रही हूँ। तो इनको यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि ये जो THIRDPARTY हैं ये जो काफ़ी कुछ यहाँ पर रूमर्स फैलाते हैं, इनके बारे में गॉसिप करते हैं इनके फ्रेंड्स में और फैमिलीज़ में, और कई लोगों से इनको यहाँ पर पता भी चल चुका है, जिस बात के लिए इनको यहाँ पर बहुत दुख होता है। इनको ऐसा लगता है कि जो भी बातें हैं वो one to one clear cut आमने सामने की जा सकती हैं। तो जब बातें आमने सामने क्लियर कट की जा सकती हैं तो ऐसे में किसी और के पास जाकर इनके बारे में बुरा बोलना ये इनको डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है। And at the end of the day आपके जो पर्सन है वो THIRDPARTY के साथ में मुझे यहाँ पर गाइस बहुत ज़्यादा सर्वाइवल के पोजीशन में दिखाई नहीं देते हैं और ऐसा लगता है, क्लियर फील मिलता है कि ये जो है रिलेशन से बैक आउट करना चाहते हैं। ऑलराइट, ओके, सो गाइज यहाँ पर मुझे एक फाइनल मैसेज जो मिल रहा है वो ये भी मिल रहा है, ये बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए है गाइज कि आपके पार्टनर THIRDPARTY से बिल्कुल खुश नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए बात मैं कह रही हूँ गाइज, फिर से मैं आपको बता रही हूँ, ये बात बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए है कि आपके पार्टनर THIRDPARTY से इसलिए भी खुश नहीं है यहाँ पर क्योंकि शायद THIRDPARTY ने यहाँ पर आपके पार्टनर और उनके जो बेबी होंगे उनको यहाँ पर अबॉर्ट कराया होगा या कराने की बात चल रही होगी और इनके इस डिसीजन या इस सोच के कारण आपके पार्टनर THIRDPARTY के साथ बिल्कुल भी खुश नहीं है। और अगर इन्होंने इस तरह का कुछ डिसीजन लिया तो पॉसिबली यहाँ पर आपके जो पार्टनर हैं वो THIRDPARTY से मूव ऑन कर सकते हैं। ऑलराइट, जनरल रीडिंग है गाइज, इसके बेसिस पे अपनी ज़िंदगी का कोई फैसला आपको नहीं करना है। अपनी सिचुएशन में बेहतर क्लैरिटी के लिए आप किसी भी अच्छे टैरो रीडर से अपनी सिचुएशन में क्लैरिटी ले सकते हैं। ओके, ऑलराइट, सो गाइज यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय और अपनी सेहत का बहुत अच्छा रखिए ख्याल।